सबसे पहले आपको बड़ा अपडेट दे दें, लखनऊ से इस वक्त मिल रहा है, जहां उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में कल अतीक और अशरफ की गोली मारकर जो हत्या की गई थी, इस पूरे हत्याकांड मामले में एक बड़ा अपडेट मिल रहा है। पुलिस हिरासत में तीनों आरोपियों की पहली तस्वीर सामने आई है। बड़ी खबर इस वक्त मिल रही है, पहली हिरासत में लेने के बाद तस्वीर सामने आई है। DGP मुख्यालय ने इसे जारी किया है, प्रेसनोट भी DGP मुख्यालय ने जारी किया है। हत्याकांड के तीनों आरोपियों की फोटो जारी हुई है। कासगंज, हमीरपुर और बांदा के तीनों आरोपी, और देखिए तस्वीरें अब आपको दिखाते हैं। पुलिस कस्टडी में आने के बाद तीनों आरोपियों की तस्वीर प्रेसनोट के साथ DGP मुख्यालय ने जारी की है। देखिए आप, ये वही तीनों आरोपी हैं, तीनों हमलावर हैं जिन्होंने कल रात, शनिवार रात, जब मेडिकल के लिए अतीक और अशरफ को पुलिस की टीम, एसटीएफ की टीम लेकर जा रही थी, तब मीडिया कर्मी बनकर इन्होंने इतना बड़ा दुस्साहस दिखाया और इतने कुख्यात गैंगस्टर अतीक और अशरफ को गोली चलाकर मौत के घाट उतार दिया। तीनों की तस्वीरें DGP मुख्यालय ने जारी की है। इस वक्त की बड़ी खबर, और पुलिस इन तीनों से पूछताछ भी कर रही है। तो देखिए, तीनों आरोपी कासगंज, हमीरपुर और बांदा के रहने वाले बताए जा रहे हैं, जिनका नाम लवलेश, सनी और अरुण मौर्य है। चलिए सीधा रुख करेंगे लखनऊ से। इस वक्त हमारे विशेष संवाददाता आलोक राय जी हमारे साथ लाइव जुड़ गए, उनसे ज्यादा अपडेट ले लेते हैं। आलोक जी, पहली तस्वीर हम कहें DGP मुख्यालय ने जारी कर दी और इस वक्त पूछताछ भी चल रही है, तीनों आरोपी हिरासत में है, तीनों हमलावर पुलिस कस्टडी में है। क्या अपडेट है इस पूरे मामले में अभी तक?
बिल्कुल बिल्कुल जो है तीनों जो आरोपित हैं वो पुलिस हिरासत में हैं, उनसे लगातार पूछताछ चल रही है। कल भी रात भर पूछताछ हुई थी, आज भी पूछताछ चल रही है और जो जानकारी आ रही है कि अब से थोड़ी देर बाद इन सबको जो है कोर्ट में पेश किया जाएगा, उसके बाद जो है आगे की कार्रवाई की जाएगी, उस पर कोर्ट क्या डिसीजन देगा, क्या किस तरह से निर्देश देगा, उसको जो है पुलिस फॉलो करेगी। क्योंकि जिस तरह से पुलिस के सामने, मीडिया के सामने जो है ये घटना को अंजाम अंजाम दिया गया, उसको लेकर जो है जाहिर सी बात है एक बड़ा सवाल उठा था कि पुलिस अभिरक्षा में अगर किसी कस्टोडियल जो क्रिमिनल है, बड़ा अतीक जैसा क्रिमिनल है, उसकी अगर हत्या हो जाती है तो जाहिर सी बात है एक बड़ा सवाल था कानून व्यवस्था पर। और चर्चा इसीलिए ज़्यादा हो रही है इस बा, बात की जो है इस घटना की, क्योंकि अतीक और अशरफ को जो है कोर्ट ने चार दिन की रिमांड पर दिया था और पुलिस सुरक्षा में दिया था, पुलिस की अभिरक्षा में होते उन्हें सत्रह तारीख यानी कल उन्हें पेश होना था कोर्ट के सामने, पुलिस को पेश करना था अतीक को। बहरहाल अब जिस तरह से उन दोनों को मारा गया है तो उसमें तमाम एंगल हैं। सबसे बड़ा एंगल ये भी एक आ रहा है कि जिस जो असलहे यूज किए गए थे, जो वेपन यूज किए गए, उसमें तुर्की की एक पिस्टल है जो तुर्की में बनती है, जिगाना, और बताया जा रहा है कि इसी पिस्टल से सिद्धू मूसेवाला की हत्या की गई थी। ये नाइन एम एम जो है विदेशी असलाह है और भारत में बैन है, जाहिर सी बात है बाहर से असलहे नहीं आ सकते हैं। तो जो एक कनेक्शन जो सामने आया था पुलिस पूछताछ में, जिस तरह से अतीक ने अपना बयान दर्ज कराया था कि किस तरह से पाकिस्तान से ड्रोन से असलहा जो है पंजाब में गिराया जाता है, वहाँ से फिर खालिस्तान के लोग उसको जो है नेटवर्क उनका है उससे पहुँचाते हैं। और प्रयागराज में एक लोकल नेटवर्क था अतीक का, जिससे वो लेता है और उसने पुलिस को बताया भी था कि मुझे कुछ जगहें पता है प्रयागराज में, अशरफ को पता है, हम घर का नंबर नहीं जानते हैं लेकिन हम उन जगहों पर लेकर आपको जा सकते हैं। तो इसीलिए एसटीएफ के साथ साथ एटीएस भी पूछताछ कर रही थी या पुलिस भी पूछताछ कर रही थी, लेकिन अब जो है बाकायदा इनकी तस्वीर आ गई है, प्रेसनोट आ गया है, उसमें तफ्तीश तफ्तीश से पूरी चीज़ें जो है बताई गई हैं। इनको जो जानकारी आ रही है कि इनको पेश किया जाएगा, इसके बाद जो है आगे की कार्रवाई होगी। और इस बीच जिस तरह से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल जो है न्यायिक आयोग गठन करने का आदेश दिया था, उसके बाद जो है औपचारिक आदेश गृह विभाग ने जारी कर दिया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज हैं अरविंद त्रिपाठी, उनकी उसको उनको अध्यक्ष बनाया गया। इसके अलावा जो एक्स DGP हैं, सीनियर आईपीएस हैं सुबेश कुमार सिंह, वो सदस्य बनाए गए हैं। ब्रजेश सोनी जो है रिटायर्ड जिला जज है, उनको भी सदस्य बनाया गया। तो तीन लोग हैं इस आयोग में। और दो महीने में जो कल घटना घटी है प्रयागराज में अतीक और अशरफ की, जिस तरह से उनकी हत्या की गई है, उस पूरे प्रकरण की जाँच करके दो महीने में इनको रिपोर्ट शासन को सौंपनी है।
जी
कुल मिलाकर जो है ये, ये भी एक बड़ा अपडेट है। तो कई तरह से जो है अपडेट्स आ रहे हैं। अगर बात प्रयागराज की करें तो वहाँ पर पोस्टमार्टम के बाद अब जो है लास्ट रिचुअल्स की तैयारी है और पुलिस की ये कोशिश है, जो जानकारियाँ सामने आ रही हैं कि किसी तरह का जो है जनाजा नहीं ले जाया जाएगा।
जी
पुलिस जो है अपनी कस्टडी में ही ले जा करके सीधे जो है जहां पर असद का रिचुअल्स हुआ था, असद को सुपुर्द खाक किया गया था, उसी कब्रिस्तान में कसारी मसारी के अतीक और अशरफ को।
बिल्कुल, यानी यानी आलोक जी समझा जा सकता है इस वक्त हालात सामान्य नहीं है। वहां पर जो अपडेट्स आप दे रहे हैं इस वक्त इस, और इस पूरे मामले में पुलिस भी पूछताछ कर रही है। बहुत शुक्रिया आपका इस खबर पर जुड़ने के लिए। अपडेट्स लगातार आपसे लेते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। अतीक और अशरफ के गोली मारकर हत्याकांड को अंजाम देने के बाद इस मामले में तीनों आरोपियों को पुलिस ने अपनी कस्टडी में रखा है और उनसे पूछताछ चल रही है। और इस बीच।